Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग TNCA FUTURE TALENTS T20 की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Anna university versus Shri R K M Vivekananda के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके अलावा आपको यहाँ पर B B L T twenty के वीडियोस मिल जाएंगे, इनके साथ यहाँ से मिल जाएंगे आपको यहाँ पर A B C A T ten के वीडियोस भी मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से भी जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम मेरी जो भी रहेगी वो आपको telegram channel पे प्रोवाइड की जाएंगी। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर दी जाएगी। बात करें इस मैच की तो ये मैच दोपहर में बारह बजकर तीस मिनट पर यहाँ पर गुरु नानक कॉलेज ग्राउंड चेन्नई में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पर रन्स अच्छे खासे बनते हैं, लेकिन कल की मैच की बात करूँ तो कल दो मैच खेली गई और दोनों ही मैच के अंदर कोई ज़्यादा कोई स्कोर नहीं बना था। पहली मैच की बात करूँ तो एक सौ दो रन बने थे, जहाँ पर दस ओवर्स के अंदर सामने वाली टीम ने उनको चेज कर लिया। दूसरी मैच की बात करूँ तो एक सौ चौबीस रन बने थे, जहां पर सामने वाली टीम सिर्फ सत्तर रन के अंदर ऑल आउट हो गई थी। तो यही कुछ बात है, ये पिच कभी करवट ले सकती है, लेकिन यहाँ पर रन्स वैसे तो अच्छे बनते हैं। क्लीन वेदर है, यहाँ से न्यूट्रल और बैलेंस रहेगी, बैटिंग के लिए अच्छी पिच है। हालांकि जैसे कि मैंने बताया कि कल सत्तर रन में भी टीम ऑल आउट हो गई थी, तो ऐसा भी कुछ हो सकता है। Cricket है, कुछ अनएक्सेप्टेड चीज़ें भी हो सकती है। हाईएस्ट स्कोर अभी तक इस ग्राउंड के ऊपर दो सौ छः रन का बना हुआ है। लोएस्ट स्कोर की बात करूँ तो तिरासी था इसके पहले, लेकिन कल सत्तर में ऑल आउट हो गई, तो वही यहाँ से हाईएस्ट स्कोर रहेगा। एवरेज एक सौ चालीस के आसपास स्कोर बनता हुआ नज़र आ सकता है। बाकी मैंने पचास मैचेस के यहाँ पर स्कोरिंग कार्ड ऐड किया हुआ, आप देख सकते हैं यहाँ पर कब कैसा स्कोर बनता है। एक सौ पचास के नीचे इक्कीस बार स्कोर बना हुआ है, यहाँ से एक सौ पचास से एक सौ सत्तर में पंद्रह बार, यहाँ से सत्तर में एक सौ नब्बे में दस बार, एक सौ नब्बे के प्लस चार बार। तो ये देख सकते हैं कि स्कोरिंग क्राइटेरिया, जिससे आपको अच्छे से समझ में आएगा कि किस लेवल के स्कोर बनते हैं। चेजिंग के आंकड़े इक्वली है, लेकिन कल की बात करूँ तो एक पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती और दूसरी मैच जीती यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम ने।
यहाँ पर बात करें सबसे पहले ANU की, तो ANU के मुझे ज़्यादा प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स मिले नहीं हैं। I think यहाँ पर कुछ पाँच या छः प्लेयर्स के ही रिकॉर्ड्स मिले हैं, सामने वाली टीम के पूरे रिकॉर्ड्स हैं। तो वही बात है कि यहाँ से हम लोग चार सात का ही कॉम्बिनेशन बनाएंगे, जैसे हमने कल किया था। कल हमारे पास एक टीम के पूरे रिकॉर्ड्स नहीं थे, हालांकि आज तो फिर भी यहाँ पर छः सात प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स अवेलेबल हैं। ANU की बात करूँ तो ऐसे वेणु अरविंद हैं जो कि बारह मैच के अंदर करीबन अट्ठारह के एवरेज से एक सौ निन्यानवे रन है, ठीक ठाक प्लेयर है यहाँ पर। अभी देखो इस टीम के अंदर दो है यहाँ पर वेणु अरविंद, एक यहाँ पर वेणु अरविंद है और एक ये ये है वेणु अरविंद। तो I think ये वाला बंदा जो कि नाम के अंदर स्पेलिंग में ही खाली फ़र्क है, यहाँ पर अरविंद में A A R V I N D है, तो यहाँ पर ए आर के बाद एक और ए आता है। तो ये जो रिकॉर्ड्स है यहाँ पर ये अरविंद के, जो कि यहाँ पर ज़्यादातर ओपनिंग में खेलता है, तो यहाँ पर इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं, इनको लेके जा सकते हैं। इनके अलावा जैसे त्रिनिस गॉडविन की बात करूँ तो एक ही मैच के उनके रिकॉर्ड मिले जहाँ पर उन्होंने ग्यारहवां नंबर पे बैटिंग की थी, जहाँ पर वो जीरो पे आउट हो गए थे। तो ये कुछ खास इतने प्लेयर नहीं है। यहाँ से आप लोग मुकिल पीपी को ट्राई कर सकते हो, ज़्यादातर चौथे पाँचवें नंबर पर खेलने के लिए आता है। नौ मैच के रिकॉर्ड्स मिले जहाँ पर करीबन बाईस के वजह से एक सौ एक सौ नौ रन है, तो I think ये एक अच्छे पिक बन सकते हैं आपके लिए। इनके अलावा ऐसे टी धुराई को आप लेके जा सकते हो, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, स्ट्राइकर गेंदबाज है। यहाँ पर एक ही मैच के अंदर रिकॉर्ड्स मिले, छः ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी उन्होंने और दो विकेट निकाले थे। ये जितने भी रिकॉर्ड्स है वो सारे वनडे के, तो मैंने यहाँ पर ऊपर ही ओ डी मेंशन कर दिया हुआ है। दो विकेट निकाले थे उन्होंने एक ही मैच के अंदर छः ओवर्स की गेंदबाजी करवाते हुए, तो ये बंदा यहाँ से तीन से चार ओवर्स की गेंदबाजी जरूर करेगा। इनके साथ यहाँ से टी विद्युत है जो कि दो मैच के अंदर एक विकेट है, तेरह ओवर्स की गेंदबाजी करवाते हुए राइट हैंड बैटिंग के साथ साथ यहाँ से राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है। इनके अलावा यहाँ से ए अश्वत्थ है जिनको आपको डिफरेंस में रिस्की खेलो तो ट्राई करना है। इनके अलावा यहाँ से ये कुछ प्लेयर है और बाकी के ये सारे प्लेयर्स की कोई भी अपडेट या कोई भी रिकॉर्ड्स वगैरह मिलते हैं तो वो मैं आपको आखिरी के वक्त पर telegram channel पे पहुंचा दूंगा, ताकि आपको आसानी रहेगी चेंजेस वगैरह करने की। जल्दी से जाइए telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आखिरी अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करें ऐसे SRV की, अभी देखो SRV के लगभग सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स, लगभग नहीं सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स अवेलेबल है। और इसमें ना कुछ प्लेयर है जो कि अभी recently T N C A inter district T twenty जो खेली गई थी, जो हमने पूरा कवर किया था, तो वहाँ पर भी खेले हुए थे, तो यहाँ से अनुभव है और कुछ रिकॉर्ड्स हमें मिले हुए हैं। तो बात करें इस टीम की, तो इस टीम के अंदर यहाँ पर ए बद्रीनाथ और विमल कुमार, विमल कुमार <laughs> बोलो जुबा केसरी, तो वो ओपनिंग करवा सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि जो दोनों ही ज़्यादातर यहाँ पर अपने अपने क्लब की तरफ से ओपनिंग करते हैं। यहाँ से बद्रीनाथ की बात करें तो दो ही मैच खेले हुए जहाँ पर करीबन पैंतालीस की वजह से नब्बे रन है। तो तो एक भरोसे लायक प्लेयर रहेगा हमारे लिए, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। बात करें ऐसे विमल कुमार की तो दो मैच खेले जहाँ पर करीबन सत्ताईस के वजह से तिरपन रन है। एक ये भी वन डाउन खेलते हैं, लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, तो I think यहाँ पर टीम राइट हैंडेड और लेफ्ट हैंडेड का यहाँ से कॉम्बिनेशन बना सकती है। इनके साथ यहाँ से ए बी दियास है जो कि 10 मैच के अंदर करीबन 32 के एवरेज से 318 रन है, 16 ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाती करवाई हुई है। एज अ प्लेयर के साथ आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगा। हालांकि विकेट टेकिंग कैपेसिटी कुछ खास नहीं है, ज़्यादातर ओवर्स करवाते भी नहीं है, लेकिन ये टॉप में भी आएगा, कभी कभी एक आधी ओवर्स करवा भी सकता है। बैटिंग से भी ऐसे तगड़ा परफॉर्मेंस दे सकता है। दस मैच के अंदर तीन सौ अठारह रन है, तो भरोसे लायक प्लेयर है, इनको डेफिनेटली लेके जाइएगा। एम विशाल पाँच मैच के अंदर करीबन तीस की वजह से एक सौ अठारह रन है। अभी देखो ये जो प्लेयर है ना, ये प्लेयर यहाँ से इंटर डिस्ट्रिक्ट टी ट्वेंटी के अंदर खेला था। हालांकि हमने वो मैच कवर किया नहीं था क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी मैचेस खेली गई थी, लेकिन वहाँ पर ये टूर्नामेंट के अंदर खेल के आ रहा है। अनुभवी है। और ये जो उनके आंकड़े हैं ये टी ट्वेंटी के हैं। देखो ज़्यादातर जहाँ पर मैंने ओ डी डी मेंशन नहीं किया हुआ है वो टी ट्वेंटी के आंकड़े हैं। तो यहाँ से विमल कुमार ने दो मैच के अंदर जो तिरपन रन किए वो टी ट्वेंटी के अंदर किया है। एम विशाल ने पाँच मैच के अंदर करीबन तीस की वजह से पाँच सौ अठारह रन, एक सौ अठारह रन किए हुए जो कि टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड से। तो ये थोड़े से ओके ओके रहेंगे, इनको डिफरेंस में ट्राई कर सकते हो। इनके अलावा जैसे अदनान खान की बात करूँ तो अदनान खान के करीबन अट्ठावन के एवरेज है, छः मैच के अंदर 116 रन है, तीन ओवर्स की गेंदबाजी करवाई हुई है। डिफरेंस में ट्राई कर सकते हो। I think यहाँ पर इन दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हैं। एवरेज तो आप देख सकते हैं फिफ्टी एट की, लेकिन छः मैच के अंदर सोलह रन है, तो I think किसी एक दो, एक या दो मैच के अंदर बड़ा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया हुआ है। ज़्यादातर ऐसे नीचे खेलते हुए नजर आएंगे, छठे या सातवें नंबर पर बैटिंग के लिए आ सकते हैं। अजय चेतन यहाँ से बैटिंग से ऊपर आ सकते हैं। देखो इनका कुछ ऐसा है कि ये बैटिंग से थोड़े बहुत ऊपर आ सकते हैं। करीबन बयालीस के एवरेज है, हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है। यहाँ पर चार मैच के अंदर करीबन बयालीस के एवरेज से एक सौ पच्चीस रन है। इनके भी जो आंकड़े हैं यहाँ पर ओडीडी के हैं, ये भी छठे सातवें नंबर पर आ सकते हैं। अभी देखो इनका क्या है, इन दोनों में से किसी कोई भी एक यहाँ पर टॉप में खेलता हुआ नजर आएगा। इनके अलावा ऐसे V Tharun Kumar as a player very important, even captain और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगा। ज़्यादातर पाँचवें नंबर पर खेलता है, मैंने नीचे थोड़ा सा मेंशन किया हुआ है, लेकिन ये ऊपर भी आ सकता है। तो कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए V Tarun Kumar very important pick रहेगा। इसके अलावा ऐसे पी विद्युत है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, छः मैच के अंदर सात विकेट है, डेफिनेटली आप लोग इनको लेके जा सकते हैं। संजय ओके ओके रहेगा। इनके अलावा ऐसे सिलम्ब्रन, भाई ये अभी रिसेंटली आया था, हमने पूरा कवर भी किया था। T N C A inter district T twenty के अंदर परफॉर्मेंस देख सकते हो, तीन विकेट, चार विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट। एज अ प्लेयर के साथ यहाँ से हम लोग इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन करते हुए जाएंगे, क्योंकि रिसेंटली बंदा फॉर्म में भी है और हमने उनको परफॉर्म करते हुए अच्छे से देखा हुआ है, तो इनको हम लोग जरूर एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। ससंथा राजगोपाला को एज अ डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये पूरी ओवर्स करवाएगा। स्ट्राइकर गेंदबाज है यहाँ पर, राइट आर्म फास्ट गेंदबाज है, शुरुआत में आएगा या तो फिर ऐसे डेथ में भी ऐसे ओवर्स करवाता हुआ नजर आ सकता है। इनके अलावा ऐसे बेंच से कोई भी प्लेयर खेलता है तो उनके स्टेट्स और उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे। जल्दी से जाना है, telegram channel को ज्वाइन कर लेना अभी के लिए।
देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो वी अरविंद हमारे टीम के अंदर रहने वाले हैं। यहाँ से आप लोग एम विशाल के साथ भी जा सकते हो, दोनों अच्छे प्लेयर हैं और दोनों ही की तरफ से ऐसे बैटिंग से ठीक ठाक परफॉर्मेंस आ सकता है। बैटिंग सेक्शन से वी थरुण कुमार है, इनके अलावा यहाँ से ए दियास और यहाँ पर ए बद्रीनाथ को मैंने लिया हुआ है। यहाँ पर आप लोग अदनान खान को ट्राई कर सकते हो, अदनान खान यहाँ से ताबड़तोड़ बल्लेबाज है, ट्राई कर सकते हो। और बाकी के प्लेयर के रिकॉर्ड्स अवेलेबल है नहीं, तो सिलेक्शन वाइज प्लेयरों के साथ जाना चाहो तो भी जा सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर एन राजा गोपाला, पी विद्युत, मुकिल पीपी और यहाँ पर टी तुराई हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर भी आप लोग यहाँ से टी थिनिस गुडविन के साथ जाना चाहते हो तो जा सकते हो, इनके रिकॉर्ड्स भी मैंने मेंशन किए हुए हैं। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ से एस राजा गोपाला, एम सिलम्बरसन और यहाँ पर टी विद्युत हमारी टीम के अंदर रहेंगे। और बाकी ऑप्शन यहाँ पर संजीव कुमार वगैरह को ट्राई कर सकते हो। टीम की बात करूँ तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी। कैप्टन मैंने किया है इसे एम सिलम्बरन, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस हमने देखा हुआ है, और वी थरुण कुमार वाइस कैप्टन रहेंगे। आप लोग यहाँ से इनको रोटेट भी कर सकते हो, यानी कि वी थरुण को कैप्टन करते हुए सिलम्बरन को वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। इनके अलावा रिस्की प्लेयर के तौर पर आप लोग यहाँ से बद्रीनाथ जैसे प्लेयरों को कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हो तो कर सकते हो। बाकी टीम कुछ इस तरह से रहेगी। याद रहे जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलने वाली है फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर दी जाएगी। या अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर कर दो, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।